तो पार्टेट की शुरुआत में हम चिशी को देखते हैं, जो कुछ रिंग्स की डिजाइन्स बना रहे थी, जो उसने खास उसकी शादी के लिए बनाया था, मगर सैडली वो अभी रिंग को उतार देती है, तब इस होंगा उससे बात करने आता है और उससे पूछता है कि व जा करती थी, वो दिन रात तो बस काम ही क्या करती थी, जो सब सुनकर सौंगा को रिलाइज होता है, चिशी ने कितना ज्यादा स्ट्रॉगल किया है, श्वाइन श्वाइन को बाल बोस कर बढ़ा करने के लिए, तो दीरे दीरे सौंगा को देल में चिशी के लिए सौफ्ट जो सुन सौंगा और फिर से चिशी की बार में सोचना लग जाता है, फिर रात को घर लोट कर, वो चिशी को देखती हुए अपने आप से कहता है, कि शायद चिशी को सेच में उनकी फैमिली की फिकर है, वह उसे अभी बहुत गल्ट होता है, चिशी की साथ बुरा बिहेव करन बच्चों के लिए पहले लोकेशन ट्रेकिंग वोच लेकर आया था, तो चिशी को उठाकर वो उसका फोन मांगता है, इसमें वो लोकेशन ट्रेकर सॉफ्टवेर इंस्टॉल कर देता है, देन उसे कहता है कि वो उसे अपने साथ प्रमोशनल मीटिंग में ले जाना चाता ह हमने डिसाइड किया थाने कि हम दोनों कॉप्लेट करेंगे, इसलिए चिशी उसका हाथ होल्ड कर लेती है, लेकिन अगले फ्लोर पर लिफ्ट खुलने से, उनके सामने लूसी होती है, जो दोनों को साथ में इतना करीब देकर है उपर से, चिशी ने उसका हाथ भी पकड़ है, मगर उसे बिलीव नहीं होता, तो चिशी सौंगाओ को किस कर लेती है, मगर इस किस में वो दोनों कुछ जाधा ही खो जाते हैं, कि लिफ्ट भी बंद हो जाती है, मगर इनका किस तो चली रहा होता है, तो थोड़ा ख्याल आने पर वो दोनों अलग होते हैं, तो दोनों और इशारा करते हुए बताता है, कि उसकी लिफ्टिक बिगड गई है, इसलिए उसे ठीक करनी करें चिशी थोड़ा बाहर जाती है, अब उसके पीछे पीछे वहाँ पर लूसी भी आ जाती है, जो आकर उसे खहती कि अच्छा एक्टिंग कर लेती हैं, मगर मुझे पता है कि तुम्हारी शादी साच नहीं हो सकती, क्योंकि मैं सौंगाओ को बहुत ही अच्छी तरह से जानती हूँ, अगर उसने तुमसे शादी किया भी होगा, तो उसका कोई और ही मतलब होगा, लेकिन चिशी भी उसे अच्छा जवाब देती है, तब जुन वाँ पर चिशी को उसे की ऐसे पता चला कि वो यहाँ पर है, जिस पर जुन बताता है कि सौंगाओ ने उसे पहले इशारा कर दिया था, क्योंकि उसने चिशी के पीछे लूसी को जाते हुए देखा था, तो अब जुन उसे लेशन के बारे में पूछना लग जाता है, लेकिन चिशी उसे ले पीड हो गया, तो वो घर पे आकर भी सौंगाओ के बारे में सोच रही थी, तो वो उन फ्लावर्स को भी संभाल कर रख देती है, इधर जुन ने एक्सप्रेस डिलिवरी के जरिये, लेशन के घर का एड्रस निकाल लिया था, तो वो उसके लिए कुछ सामान डिलिवर करने कर रही थी, तो लेशन उसे वीडियो डिलिट करवानी के लिए उससे बात करने लग जाती है, जहां जुन तो उसे अपनी फीलिंग्स के बारे में इंडरेक्टली बताता है, मगर लेशन को तो बस वो वीडियो डिलिट करवानी थी, इसलिए वो उसे प्यार से बात कर रही यह होती है देन जुन उसे संभाल कर रहने के लिए कहता है ऐसे ही किसी की बुलाने से दर्वाज़ा वो ना खोले वरना कुछ भी हो सकता है अब जुन वो वीडियो डिलीट नहीं कर रहा था इसलिए लिशन तो उसे मानने ही लग जाती है जिस तोरां दोनों काफी क्लोज आत है चिशी घर से बाहर आती तो वो देखती है कि उसके ट्रेजर बॉक्स का सारा सामन दो कार के डिक्की में रखा हुआ था अच्छी तरह से सजाकर तो चिशी श्वान श्वान से इसके बार में पूछती है तो वो बताती है कि अंकल हमारे साथ एक और टास्क करने जाने वा कि वैल्यू समझ में आ गई है और ये भी कि आप उन पैसको कमाने के लिए कितनी जादा मैनत करते हो इसलिए मैं भी मैनत करके बड़ा आदमें बनूंगा फिर मैं अपने ममा पापा और बेहना के लिए गिप्ट्स खरी दूँगा तो सौंगा हो शौन शौन की क्यार करने लग जाता है जो देकर चिशी सोचती है क्या शौन शौन की लिए उसके क्यार भी एक्टिंग है या फिर वो सच में शौन की क्यार करता है तो वो इस बारे में सोच रही होती है क्यों मानेंगे तो सौंगाओ कहता कि चिंता मत करो मैं सब कुछ संभाल लूँगा तो अगले दिन चिशी के ममी डैड़ी यहाँ पर पहुंचाते हैं तो सौंगाओ और ग्रानपा ने उनका फेवरिट खाना बनवाया था तो खाना शुरू करने से पहले सौंगाओ उनके लिए लाया हुआ गिफ्ट देता है डैड़ को चाय पसंदे इसलिए इंपोर्टेट चाय पती गिफ्ट करता है वहीं मॉम एक टीचर थी इसलिए वो उने एक बहुती खास पेन गिफ्ट करता है तो अब माताजी शुरू करती है सवालो की बहचार कि वो दोनों पहले बार कब मिले थे, कब वो दोनों इतने ख्लोज आ गए और इतनी जल्दी कैसे उनके शादी हो गई फिर वो कहती है कि चिशी को तो खाना बनाना भी नहीं आता फिर तुम्हें वो पसंद कैसे आ गई तो सौंगाओ एके करके उनके सारे सवालों का जवाब देता है जहां शादी के बारे में वो उने सची बता देता है कि गरन पाच आते थे कि मैं शादी कर लिए इसलिए मैंने चिशी को शादी कर लिए प्रपोस किया पर तभी चंचन ममा कहते हुए वह वहाँ पर आ जाता है तो सौंगाओ चंचन का इंट्रेक्शन उनसे कराता है कि चंचन मेरा बेटा है ये सुनकरी पापाजी तो शादी के लिए मना कर देते हैं और बिताते हैं कि मुझे ये शादी मन्जूर नहीं है और यहीं पर एपिसोड नमर 8 खतम होता है तो अब ये दोनों आगी क्या करेंगे चिशी कि डाडी को ये लोग मना पाएंगे या नहीं देखेंगे हम अगले एपिसोड में जिए पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना चैनल पर पहली बार आये तो do subscribe and hit the bell icon ताकि आगे आने वाली parts आप से miss ना हो तो मिलते हैं आगले वीडियो में तब तक के लिए take care and bye bye